हेलो सुदंस तो आज के स्टेव में हम डिस्कॉसum करेंगे एकोनॉमिक आज हम इस सब्जेट काका कम्प्लिक डिस्कॉसं करेंगे तो इस इस सबसे पहले 70 मार्क के उकुड़ी जो सकती है उसको लेकर बात करेंगे हम हर एक कोशन को डीटल में समझने आले कितने मार का ठीकल टॉपिक पूछा जाएगा इस बार कोशन में 5 में क्या हो सकता है और हमें सारे कोशन अटेम्ट करने तो कौन से स्टैडिजी के उकुड़ी हम हमको तैयरी करने चाहिए जिसे एक दिन के देर भी हम कंप्लेट प्रिपेशन कर पाए और इस बार हमारा एकोनोमिक का कंप्लेट न्यू सिलिबस है तो इस बार हमें हरे एक कुड़ में से कौन-कौन से आएमपी कोशन रहेंगे वह में रीड करने चाहिए वह भी आज करने चाहिए तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सबसले फटाल पेपर बैटन की बात करते हमारी एक्जाम अगें 70 मार्क के साथ हुने वाली है तो मैं पेपल में टोडल 5 कोशन देखनों को मिलेंगे हर एक कोशन के जो मार्क रहेंगे वह एकोल रखे जाएंगे 14 14 मार्क क्या को इन टोडल 5 कोशन में पूछे जाएंगे जिससे हमारा भी उपर के 70 मार्क हो जाएंगे complete उपर के जो चार कोशन है वो एक एक यूनिट में से पूछा जाना आला और जो कोशन 5 रहेगा वो एक से लिगा 4 का मिक्स अब रहना आला है अब यह जो टोडल मार् मेरे एक्समेंस के बेस पर और पास्ट इतने सारे यर के पेपर को देखते हो एकोनॉमिक में 95 परसंट जो चांसिस होगता है 14 कप्शन में 14 ही पूछा जाता है चाया कोरोना टाइम में 50 मार्क हुआ तो भी 14 के अकोड़ी ही पूछा गया क्या हमारे कंटेन ही एकोनॉमिक मे की होगे तो भी आपको 14 के ही देखने को मिलेंगे तो 90 परसंट चांसिस ही है कि हमको 14 को ऑप्शन में 14 करके पूछा जाए इकोनुमिक भले न्यूस लिबर से फिर भी इसी के चांसिस समझी का ज्यादा रहेगा बाया चांस ऐसा हो सकता कि 14 को ऑप्शन में 77 देखने को मिल स सकता है एंटर दिखिए है मैं आपको इंप बताने आलो उपर की जो चार कोशन है वह बुक से समझेंगे आएंप बताऊंगा तो पहले कोशन 5 पहले देख लेते यह कोशन 5 सबसे ज्यादा एजी रहता है और यह हमारे एक्जाम में पास होने के लिए और हाइस मार्ड लान आपको सेवन जितने ही अटेम्ब करने रहें लेकिन अगर एक मार्गा पूछा तो आपको फॉर्टी अटेम्ब करने रहें गया तो आपको दिये गयोंगे अब जब बारा में से साथ ही लिखने तो मैं जैसे हरी कुडी में आपको बोल रहा हूँ नमबर आगी पीछे चले यह 14 आप कवर कर ले तो आप देखिए एक दिन के अंदर तैयरी के अंदर आप पासिंग के पास पहुच जाते हो और जैसे आप उपर के कोशन आटाएं गो दो तो पास भी हो जाते और अच्छा मार्ग भी आते है अब इसके तैयरी समझे है कैसे करेंगे तो न्यू है बस इस बुक में जितने भी दिए वो तैयार कर लिजिएगा यह त्यार करने से क्या रहेगा चार्चा लिविडी यह त्यार करने से जोबी 10 यह वारा दिये गया होगे वह इसी में से आपको मिलने जाले वाले थोड़े एस्ट्रा दियेगे मुझे साल लगर वैसे 20-25 होते लि भी तयार कीजिएगा चार चार यूट के आई हो पी आपके तयारी आप इसको समझ पाए होंगे तो अब हम उपर के चार यूट को बुक के थूर समझेंगे जहाँ पर मैं हरे इक यूट के आएमपी कोशन भी बता दे जाओंगा सास अंद में स्ट्रेटिजी भी समझाती हो यह new book है new syllabus के साथ हमारी exam और यह तो extra preparation जरू किजेगा सबसे ले तो जो आपके बताने रहें उनको वह extra वाले भी जरूर पढ़ने रहेंगे तो start करते हैं इंगलीस में भी total में समझाने आप तो first जो हमारा यूटे उस में सबसे हले मुझे जो लगता है वो topic पहले आपको कौन से पढ़ने चीए तो हमारा आर्थिक आयोजन की जो सिध्यों और मर्यादों जो लिखा गया है इंगलीस में लिखा होगा achievement और limitation इन दोनों को एक ही समझेगा दोनों में से कोई एक topic आ सकता है अब दोनों को साथ में पूछा जा सकता है पॉइंट नबर 4 और 5 यह topic वा दूसरा जो हमारा topic निर्दर्शों को लिखा गया एक आर्थिक वृद्धी का भी और आर्थिक विकास का भी इन दोनों के निर्दर इंडिकेटर वो second इन दो में से मुझे लगता है एक topic जादा पूछने चाहिए यह लास दिन वालों के लिए पहले यह रेगिलो आलों को भी अच्छे से पढ़ना है अगर आपको एस्ट्रा कोशन पढ़ने कौन से चाहिए तो उसके लाब लक्षन जो दीख रहे है रेगि लिए लिए बात कर रहा हूं उसके लिए निए नवर टू के अंदर तो यहाँ पर सबस्वरी स्टार्ट क्या कर सकते हो तो स्टार्टिंगे जो तीम टॉपिक दी है यह सबसे पले ले ले ना क्योंकि इसमें से एक निकलना की चाहिए निटियों जिसको इंगलिस आप समझ निती है इंगलिस में लिखाओगा न्यू इंडस्ट्रियल पॉलिसी 1991 और साथ में स्टार्टप का नया टॉपिक है तो इस्टार्टप में सभी पूछने जांसे हो सकते है तो आप यह स्कीम वाला टॉपिक पढ़ लिजेगा ठीक है रेग्लिवाल की बात करो बाकि दो इनट इसी है वह भी मैं आपको बताने की कोसिस करोगा यह तो टॉपिक है तो बोलना चाहिए एक ही टॉपिक कवर कर लिजे रेग्लो वालों की बात करो ऊपर के तीन जो हमारे कुरूशी की दियेगे एग्रीकल्चर के वह तीनों कवर कर लिजे जैसे कि भूमी का जो अला टॉपिक दिया गया प्रशनों पढ़का रहो जिसको इंग्लिज में लिखा हो सकता है प्रॉब्लम्स या इश्यू यह टॉपिक और लास्ट में जो उसकी नीती है राष्टिय कुरूशी नीती नैशनल एग्रीकल्चर पॉलिसे 2000 की यह तीन टॉपिक में से मुझे ल तो रोल होता है वह आप पढ़के जा सकता है यह आपको सम्जार हो किस सरसे मैं आपको स्ट्रेटेजी वाइस आएंपी समद देने के गोसिस कर रहा हूं जो सेवा छित्र का बता आएगा सर्विस सेक्टर का जो उसका कॉंसेप्ट ख्याल और फाड़ों यह टॉपिक पहले पढ़ना उसका यह सारी नीतिया बताएगी अलगला जो पॉलेशी होती है वह बताएगा इसमें सो कोई भी पॉलेशी आ सकती है फिर भी मैं पहले बोल रहा हूं आप पॉइंट नमर्र 6 और 7 कम से कम यह तो पढ़िएगा जो पर्यावन का रिलेटेड डिया गया है एन्व मुझे लगता आप सेफ हो जाओगे तो कुछ यह आएंपि रहे हैं जो मैं स्ट्ट्रीजी के थूँ बता रहा हूं लाजमेवाले है तो कम से कम यह पढ़ना है जो मने दिये नहीं कम से कम टौपिक दिये यहापर जो मैंने तीन टॉपिक आपको बता है यहापर ऊपर थीन और यहां पर यह तीन यह कम से कम लाजन वालों के लिए और रेग्लों वालों को हमें से यह जो एस्ट्राइब टिक की है वह भी सेप्टी की रूप में पढ़के जरूर जाइएगा जिससे आप सेफ हो जाएगे अब लाजन में कौन से दूर्ट सबसे पहले पढ़ सकते हैं तो थ्री और फॉर है जो सबसे पहले पढ़ सकते कोई पॉइंट मुझे लेता थोड़े इसी है बागि आप कोई भी सिलेक्ट कर सकते हो रेग्लोर हो तो चार्ज और वैसे आपको पढ़ने तो चाहिए तो कुछ इस तरह से यह आएंप रहेगी आपको किलियर हुआ होगा नियू स्लिवर से एस्टा प्रेपरेशन जरू किजेगा सबसे तैयारी कहां से करें अगर लाज देख रहे हो तो असलिए आप एमसो की कि तैयारी कर लेंगे उसकाद कोई भी ऐसे दो यूनिट पा कर लिजिए जो आपको एजी लगते है पढ़ने में वो तैयार कर लिजि आपके सेमिस्टे का वाँ कोर्स अवेलेबले कोर्स में आप जॉइन होंगे तो कम से कमेंटाइम में आपकी बेस्ट प्रेपरेशन होने वाली मिलते ने इस वीडियो में विश यू अल्दा बेस्ट थैंक्यू